Cover by Rollins. Rollins with the title. Rollins with the title.
तो गाइज मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं wrestle india. स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में और हम बात करने वाले हैं आज हुए रॉयल रंबल की TOP 10 सबसे कमाल मोमेंट्स। आखिर कौन सी वो मोमेंट्स थी जिसकी वजह से हम कह रहे हैं कि ये पेपर व्यू इतना अच्छा गया, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे गाइज। लेकिन अगर आपने आज की दो वीडियोस जो डली हैं ऑलरेडी वो नहीं देखी हैं, यानी कि मेरा रॉयल रंबल का रिव्यू और साथ के साथ उसके बाद की अपडेट्स कि आखिर आगे अब क्या हमें देखने को मिल सकता है, अलग अलग सुपरस्टार्स की अपडेट्स मैंने उसमें दी है, आप दोनों वीडियोस को जरूर चेकआउट करें, लिंक दोनों का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मैं ये भी चाहता हूं कि आप कमेंट्स में जाके मुझे अपने इस पेपर व्यू की टॉप 3 मोमेंट्स बताएं ताकि मैं भी जान सकूं कि आप लोगों को आज के शो में क्या पसंद आया। स्टार्ट करते हैं नंबर 10 से गाइस। तो जो सबसे पहले मोमेंट मैंने अपनी लिस्ट के अंदर लिखी हुई है वो ये कि जब ड्रू मैकेंटायर ने जैक हैमर के अगेंस्ट किक आउट करा। अब मुझे उस मोमेंट पे डेफिनेटली ऐसी फीलिंग आ रही थी कि शायद गोल्डबर्ग इस मैच को जीत सकते हैं। वो दो स्पीयर लगा चुके थे और उन्होंने जब जैक हैमर लगाया मेरे को ऐसा लग रहा था कि शायद 1 2 3 और मैच खत्म, और ड्रू मैकेंटायर ने उस मोमेंट पे किक आउट कर दिया। तो डेफिनेटली ये मोमेंट मेरी लिस्ट में आती है। नंबर 9 की हम बात करते हैं गाइस, तो ये है सेथ रॉलिंस का रिटर्न जो कि मेंस रॉयल रंबल मैच में हमें देखने को मिला एट नंबर 29। अब ये मैंने इसलिए नंबर 9 पे रखा है भाई क्योंकि काइंड ऑफ प्रेडिक्टेबल था कि सेथ रॉलिंस आने वाले हैं, तो शॉक के हिसाब से अगर देखा जाए तो उतना बड़ा कोई शॉक नहीं था ये रिटर्न, लेकिन डेफिनेटली अच्छा लगा सेथ रॉलिंस को वापस देख के और एक अच्छी मोमेंट बनी है यहाँ पे कि सेथ रॉलिंस वापस आ चुके हैं और अब वो फुल टाइम कंपीट कर पाएंगे ऑन फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन। और डेफिनेटली ये एक ऐसी मोमेंट थी जिसकी वजह से मेंस रॉयल रंबल मैच जो है वो अच्छा बना। नंबर 8 की हम बात करते हैं गाइस, तो ये है वो मोमेंट जब रिया रिप्ली ने रॉयल रंबल मैच में उठा के बाहर फेंक दिया था अलेक्सा ब्लिस को। अब सबकी उम्मीदें थी यहाँ पे कि अलेक्सा ब्लिस कुछ ना कुछ करेंगी भाई, कुछ यूनिक हमें देखने को मिलेगा, लेकिन वो एक ऐसी जगह है जहां पे WWE ने फैंस को डिसअपॉइंट करा और रिया रिप्ली ने उठा के अलेक्सा ब्लिस को बाहर फेंक दिया। तो ये एक ऐसी मोमेंट थी कि जब रिया रिप्ली ने फेंका अलेक्सा को, मैं डेफिनेटली उस मोमेंट पे शॉक हुआ था। मुझे लग रहा था शायद इसके बाद भी अलेक्सा आ जाएंगी फिर से रॉयल रंबल में, लेकिन ऐसा हमें गाइस देखने को मिला नहीं। अगली मोमेंट की यानी कि नंबर 7 मोमेंट की हम बात करते हैं गाइस, तो ये आती है रोमन रेंस और केविन ओवेंस के मैच से। और ये है वो टाइम जब केविन ओवेंस ने रोमन रेंस को हैंडकफ से बांध दिया था। रेफरी काउंट करता है, वो 9 तक पहुंच जाता है, लेकिन रोमन रेंस यहां पे रेफरी को मार देते हैं। तो ये काफी कूल था क्योंकि मैं भी उस पॉइंट पे सोच रहा था ओ my God 9 हो चुका है, रोमन रेंस उठ ही नहीं रहे, आखिर यहां पे होगा क्या। और बिल्कुल उन्होंने 9 पे रेफरी को खींच के पीछे पटक दिया। वो अनएक्सपेक्टेड था और वो मतलब मैच को बहुत जबरदस्त बनाती हैं ऐसी चीजें, क्योंकि जब हमने एक्सपेक्ट नहीं करा और फिर कुछ चीज हो जाए तो फैंस का इंटरेस्ट उसी से क्रिएट होता है गाइस। और जबकि हम जानते हैं कि इस मैच में एक बहुत बड़ा बॉच हुआ है, उसके अलावा भी ये मोमेंट एक ऐसी चीज है जो कि इस लिस्ट में होना डिजर्व करती है। और अगली मोमेंट भी गाइस आती है इसी मैच से और इसको आखिर कोई कैसे अनदेखा कर सकता है। ओ my God, ये थी वो होली शिट मोमेंट यानी कि 5 स्टार मोमेंट जब Kevin Owens back stage area में एक फोक लिफ्ट के ऊपर चढ़ते हैं, रोमन रेंस टेबल पे होते हैं और उनके ऊपर वो एक सेंटॉन या फिर हम कह सकते हैं एक स्वान बॉम्ब लगाते हैं। क्या कमाल का वो मूव था, मतलब जिस तरीके से उसको दिखाया गया और फिल्म करा गया, उसके बाद उसके स्लो मोशन रिप्लेस भी दिखाए गए।
हर चीज इतनी ब्यूटीफुली एग्जीक्यूटेड लग रही थी। और इसी के साथ साथ मैं जोड़ना चाहता हूं वो वाली चीज जब रोमन रेंस ने काइंड ऑफ गोल्फ कार्ट लेके उड़ा दिया था केविन ओवेंस को, वो भी मुझे बहुत पसंद आया था। तो अगर ये दोनों मोमेंट्स मैं क्लब कर दूं एक में, तो डेफिनेटली गाइस इस मैच की और इस पेपर व्यू की ये बहुत ही कमाल की मोमेंट्स थी। अगली मोमेंट की हम बात करते हैं गाइस लिस्ट में, यानी कि नंबर 5 पे जो आती है, जब डेमियन प्रीस्ट ने उठा के बाहर फेंक दिया था केन को रॉयल रंबल मैच में। अब केन ने ना थोड़ा सा मुझे डिसअपॉइंट करा, क्योंकि हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो बहुत ही लाजवाब परफॉर्मेंसेस देंगे। मतलब वो आए, उन्होंने कुछ एलिमिनेशंस करी और उसके बाद डेमियन प्रीस्ट ने उनको उठा के बाहर फेंक दिया। तो ये मोमेंट इसलिए इतनी बड़ी है गाइस क्योंकि एक बार फिर से NXT superstar ने एक ऐसे बंदे को उठा के बाहर फेंका है जो कि रॉयल रंबल मैच में one of the most successful है। अगर हम विंस के हिसाब से ना देखें तो एलिमिनेशंस के हिसाब से सबसे ज्यादा रॉयल रंबल में केन आ चुके हैं और उनको NXT superstar उठा के बाहर फेंक दे तो ये डेफिनेटली एक बड़ी मोमेंट बनती है। और जबकि केन आज रॉयल रंबल के मैच में उतना बड़ा इंपैक्ट नहीं बना पाए, डेफिनेटली गाइस डेमियन प्रीस्ट की ये एलिमिनेशन एक ऐसी चीज है जो कि याद रखी जाएगी। नंबर 4 मोमेंट की हम बात करते हैं गाइस, तो ये है starting part of the Royal Rumble match, जब एज और रैंडी ऑर्टन ने आपस में ब्रॉल करी थी। मतलब मेरे हिसाब से स्टोरी ही आज पूरी एज और ऑर्टन के अराउंड थी। जितना भी ये रिंग साइड लड़ रहे थे कि रैंडी ऑर्टन को बैक से ले जाया जा रहा है, ये जो पूरी स्टोरी क्रिएट करी गई थी ना, इसको मैं एज अ मोमेंट काउंट कर रहा हूं, क्योंकि अगर आप सोचो कि ये होता ही नहीं रॉयल रंबल मैच में और रैंडी ऑर्टन भी पूरे समय वहीं रिंग में पड़े रहते, तो क्या उतना इंटरेस्ट आता रंबल में जितना अब हमें आया? बिल्कुल भी नहीं। तो ऑब्वियसली यहाँ पे ये चीज मैटर करती थी और ये मोमेंट और ये जिस तरीके से बुक करा गया ये गाइस काफी इंपॉर्टेंट है। अगली मोमेंट की हम बात करते हैं गाइस, तो ऑब्वियसली यहाँ पे आनी ही है कि बियांका बेलेर रॉयल रंबल जीती, लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, मैच के बाद जो उनकी इमोशनल सेलिब्रेशन थी उसने मुझे और भी ज्यादा खुश कर दिया। मतलब मैं उस समय ये सोच रहा था कि बियांका और रिया रिप्ली में से मैंने बोला था कि कोई एक जीतेगा और बियांका जीत गई, लेकिन मुझे रिप्ली के लिए भी थोड़ा सा अजीब लग रहा था कि यार वो डिजर्व नहीं करती थी हारना, लेकिन तब भी किसी एक को ही जीतना है। लेकिन उसके बाद जब मैंने बियांका की सेलिब्रेशन देखी, जिस तरीके से ये दिख रहा था क्लियरली उनके चेहरे पे कि ये चीज उनके लिए कितनी मैटर करती है, उनके लिए कितनी बड़ी एक अपॉर्चुनिटी है और इतने सालों से वो मेहनत करके यहां तक पहुंची है, वो इमोशनल हो गई थी, लिटरली वो रो रही थी। और ये चीज गाइस एक ऐसी मोमेंट है जो कि ज्यादा टाइम हमें WWE में देखने को मिलती नहीं है और ये क्लियरली पता लगता है कि सुपरस्टार्स के लिए ऐसी चीजें कितनी मैटर करती हैं, उनके करियर के लिए एक टर्निंग पॉइंट है। और हम उम्मीद करेंगे कि यहां से बियांका बेलेर सिर्फ ऊपर ही जाएं और उनकी बुकिंग जो है वो इसी तरीके से पॉजिटिव तरीके से होती रहे। तो ये मोमेंट डेफिनेटली गाइस एक बहुत अच्छी मोमेंट थी फॉर एवरी WWE fan. अगली मोमेंट की हम बात करते हैं गाइस, तो इसको भाई मैं चाहूं तो रख भी सकता था नंबर 1 पे, लेकिन उतना नहीं करूंगा क्योंकि क्रिश्चियन गाइस वापस आ चुके हैं 24 नंबर पे और उन्होंने पूरी दुनिया को हिला दिया है। मतलब क्रिश्चियन आएंगे किसी ने नहीं सोचा था, उन्होंने खुद बोला कि भाई हम इसको सीक्रेट रख रहे थे, मैंने आज ज्यादा बैक स्टेज आके किसी से बात ही नहीं करी, तो किसी को पता नहीं था कि मैं यहाँ पे हूं, और इसी वजह से गाइस इसको इतना बड़ा सरप्राइज रखा गया। अगर पहले से ये हो जाता ना लीक की क्रिश्चियन आने वाले हैं, तो भाई बिल्कुल मूड ऑफ हो जाता उनको, क्योंकि जब मैंने देखा तो मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। हमने पहले अभी कुछ ही देर पहले रॉ पे सुना था क्रिश्चियन की तरफ से जब उन्होंने मैच एक्सेप्ट किया था ऑर्टन के अगेंस्ट कि भाई मैं रेडी नहीं हूं, और वो वहां पे लड़े भी नहीं थे, उन्होंने एक भी बम्प नहीं ली थी। और उसको देख के मुझे बिल्कुल ऐसी फीलिंग आ रही थी कि भाई क्रिश्चियन नहीं लड़ सकते हैं। लेकिन आज जब उनका रिटर्न हुआ तो मैं बिल्कुल भाई शॉक्ड रह गया और इतनी खुशी हुई एज और क्रिश्चियन को एक बार फिर से एक साथ रिंग में देख के कि भाई मैं क्या ही बताऊं, मजा आ गया इसको देख के। और क्रिश्चियन की ये जो मोमेंट है मुझे लगता है बहुत से लोगों के लिए बेस्ट मोमेंट ही होने वाली है। लेकिन मेरी जो बेस्ट मोमेंट थी, मेरे लिए जो सबसे फेवरेट चीज थी guys, it was Edge the rated R superstar winning the Royal Rumble. He will headline WrestleMania. और यहाँ पे कुछ कमाल के फैक्ट्स हैं। 31 जनवरी 2010 को रॉयल रंबल जीती थी एज ने लास्ट टाइम। 31 जनवरी 2021 को एज ने रॉयल रंबल जीती है। Edge has become the first Hall of Famer to win the Royal Rumble. मतलब सोच सकते हैं अभी कितनी बड़ी बात है कि हॉल ऑफ फेम में इंडक्ट होने के बाद बंदा वापस आता है और रॉयल रंबल जीत जाता है। इसका मतलब यह है कि अभी भी उनमें उतनी ही कैपेबिलिटी है, उतनी तो नहीं लेकिन काफी हद तक कैपेबिलिटी है, और वो एक अच्छा मैच भी दे सकते हैं, अच्छी स्टोरी लाइन भी दे सकते हैं। और अगर एज भाई अब हील बन जाते हैं ना तो मैं तो बिल्कुल ही पागल हो जाऊंगा, क्योंकि वो एज की बेस्ट चीज है और शायद ही उनसे अच्छा उस चीज को कोई कर सकता है। तो I think guys as का रॉयल रंबल जीतना आज एक बहुत अच्छी मोमेंट थी। बहुत से लोगों ने प्रेडिक्ट करा था तो ये उतना बड़ा शौक नहीं था, लेकिन जिस तरीके से मैच को बुक करा गया था और एंडिंग में ऐसा लग रहा था कि क्या सेथ जीतेंगे क्या ऑर्टन जीतेंगे, लेकिन फिर एट the end जीते एज ही। तो ये चीज काफी अच्छी थी, बहुत ज्यादा मैं कहूंगा कि फास्ट पेस्ड हुआ था सब कुछ एंड में, जिसने एक्साइटिंग बना दिया था चीजों को। और definitely guys this is my favourite Royal Rumble moment of 2021। तो ये थी गाइस ये वीडियो TOP 10 सबसे कमाल मोमेंट्स की जो आज के पेपर व्यू में हमें देखने को मिली। आप लोग जैसा कि मैं कह रहा हूं अपनी टॉप 3 टॉप 5 जो भी है मोमेंट्स मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें। Thank you so much for watching. मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं wrestle india.